अध्यक जी बहुत बहुत धन्यवाद आपने हमें आज मामाहिम राष्टपती जी के अभी भाष्ण पे बोलने का मौका दिया है मैं इस सदन में तीसरी बार आया हूँ और मैं दिल्ली से नौर्थिष दिल्ली के जनता का बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ जने ने हमें तीसरी बार चुनके भेजा और सिर्फ हमें ही नहीं भेजा बलकि हमारे दिल्ली के साथ के साथ लोगों को तीसरी बार जिता करके भेजा है हम सभी यहां सांसद कड़े हैं जरा संरचन करें अध्यक जी मात्र मुझे ही नहीं भेजा बलकि हमारे साथ के साथ सांसदों को तीसरी बार भेजा और नरेंद्र मोधी जी में वो विस्वास दिलाया आज तक दिल्ली में नया इतिहास बना कभी तीसरी बार 7707-0 से जीत के आये ही नहीं ये विश्वास है हमारे नरेंद्र मोदी जी के प्रती देश के प्रदान मंत्री जी के प्रती और मैं पूरी दिल्ली के सहीत अपने लोगसभा के लोगों का बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ मानिय अध्यक जी हम जब 2014 में आये थे इस सदन में तब हम एक दूसरी दुनिया से आये थे और जब हम सदन में घुसने जा रहे थे जब मेरी नजर पड़ी कि देश का प्रदान मंत्री बनने जा रहे एक व्यक्ती जिन सिणियों से लोग चपल जूते पहन के जा रहे थे अचानक हमने देखा वो नरेंद्र मोदी जी उन सिणियों पर माता रखके जुग गए थे हमारे जैसे लोग जो किसी और दुनिया से राजनीती में आते हैं उनके लिए एक बड़ा एक जामपल था मैंने मोदी जी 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 मोदी मोदी मो बारत माता की अध्यक जी मैं जब अध्यक जी जब मैं पहली बार यहां आया था तो हमने देखा देश के होने वाले प्रधानमंत्री उन शीड़ियों पर माथा रखके आगे बढ़ रहे थे जब हम दूसरी बार मानिय द्यक जी जब हम दूसरी बार 2019 में जब हम संसद में आये तो हमने देखा देश के प्रधानमंत्री पत पे आ रहे नरगर मोदी जी ने सबसे पहले संबिधान को इसे माथा जुकार करके प्रणाम किया वो द्रिस्य हमारे लिए और मैं समझता हूँ मेरे सबी साथियों के लिए हाथ में संबिधान लेना भी ठीक है लेकिन संबिधान लहराना और संबिधान की पूजा करना दोनों में अंतर है हमने नरेंद्र मोदी जी को संबिधान की पूजा करते हुए देखा है इसलिए मैं बड़े ही बिनमरता से कहना चाहता हूँ राष्ट्पती जी के अभी भाशन के बाद मैं जब दिल्ली के ही अपनी कुछ बाते करूँगा दिल्ली के ही सवभाग्य को देखूँगा एनेश 24 पे जाते होंगे आज दिल्ली मेरट तक चली गई है ध्यक जी आज लोग दिल्ली में मेरट से काम करने आते हो और 35-40 मिनट में पहुंचते हैं तब हम सबको गरव होना चाहिए हमें गरव क्यों नहीं होना चाहिए जब हमें पता चलता है कि देश के 4 करोड 22 लाक बेघर को पहली बार घर मिल गया हमें क्यों नहीं गरव होना चाहिए ध्यक जी जब 12 करोड घरों में टोईलिट बन जाते हों जब 52 करोड में गाओं का आदमी अध्यक जी हमारी माँ पहले एक और एक हमारी गाओं में काम करती थी उनके लिए हमसे एक बार वो बीस हजार रुपया मांग के दी थी और एक दिन वही हमारी माई हमसे कहती है ए मनोज तो जाना तला जुरिती वाली के महरारू के उनके घौर मिल गई मोदी जी घौर दे ले बाड़े अध्यक जी हम जानते हैं कि गाओं में घरों में टोईलेट न होने का क्या दंस होता था हम लोग साइकिल से जाते थे तो सड़क पे खड़ी महिलाएं खड़ी हो जाती थी अगर उस दंस को किसी ने दूर किया वो नरेंद्र मोदी जी वो सरकार हम क्यों न गरों करें इस पे तेरह करोर गरों में नल से जल लगा दिये हम दिल्ली में पाईप से घरों में गैस जा रही है और दिल्ली में एक बैठी हुई आमादी पाटी की सरकार नल से जल तक नहीं दे पाई हम ये भी दंस इस दिल्ली में देख रहे हैं अध्यक जी कभी भारत मंडपम देखिए मेरे विपक्ष के भी साथ ही लोग आप लोग जाएए आप जब जाएंगे तो आपको गरों होगा आप कभी हाँ दादा होता है होगा आप कभी यशो भूमी को देखिए आप कभी बाबा साथ भीम्राव अंबेटकर अंबेटकर बाबा साथ भीम्राव बेदकर को अंतिम्क्रिया के लिए एक कठा जमीन नहीं दिया गया बुरा मत मानना नराज मत होना उसी दिल्ली के हिर्दय में नरेंद्र मोदी जी ने पाँच एकड़ में बाबा साथ का इस्टेडी सेंटर बना के दिया है यह होता है सम्मान इसके नाम पे क्या दिया क्या एक महिला को आप देखो बुरा मत मानना हाथ जोड़ के आप को ये बात ऐस तरह से महिलाओं का अपमान नहीं करना चाहिए कल्यारदा का नहीं करना चाहिए मैं आपसे प्रात्रा करता हूं आप कोई एक्ट्रेस को सिर्फ देखने वाली बस जू महिलाओं को निस समजा जाई हम आपसे प्रात्रना कर ए हमें दरव इस बात का होना चाहिए अद्यक जी माफिच आता हूं अद्यक जी मैं खतम करूंगा मुझे घज़्क तो होना चाहिए जब इस दिल्ली में अब इस देश में नहीं हम गुम्रा नहीं कर रहे हैं अगर आप कोई बात दादा अब इस देश में दादा ऐसा नहीं करना चाहिए देश के सतर साल के बुजर्गों को अब बृधासरम भेजने किया वशक्ता नहीं अब इस देश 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 अध्यक जी अध्यक जी अध्यक जी हमको गर्व होता है वंदे भारत जैसी ट्रेन में बैठ कर हमको गर्व होता है जब 70 साल के बुजर्ग को अब किसी ब्रिधास्त्रम भेजने की जरूरत नहीं पड़ेगी हम उसका इलाज कराने के लिए मोधी सरकार खड़ी रहेगी हमें तब गर्व होता है देख जी हमें गर्व होता होना चाहिए जब रश्टाचारियों पर नकेल हो इसलिए मैं प्राथना करता हूँ अपने सवी साथियों से कि हो सके तो हाँ गाना तो गाते हैं दादा हम आप स मा के नाम से एक पेड लगाने का एक अवियान जो सुरू हुआ है उसमें साथ देना चाहिए चलिए मिल करके मा के नाम से एक पेड लगाते हैं दादा मा के नाम से आप ही लगाते हैं मा के नाम से एक पेड लगाईए और मैं अध्यक जी मैं एक लाइन के नरेंद्र बोधी जी सरकार को तीसरी बार अगर इस देश की जनता ने छुनके भेजा है अध्यक जी अध्यक जी अध्यक जी मैं नोपंती के साथ अपनी वाणी को विराम देने जा रहा हूं नरेंद्र मोधी जी को तीसरी बार देश ने ऐसे नहीं चुना है हमारे संस्कृत में एक शलोक है अभिवादन शीलस्य नित्यम ब्रधो पसेविना चत्वारह तस्य बरधंते आयूर विद्या यशो वलंव नरेंद्र मोधी जी की भी आयू बढ़े नरेंद्र मोधी जी के सरकार की भी आयू बढ़े यह इस देश की जनता चाहती है आपने हमें बोलने का मोका दिया मैं राश्पती जी के अभिवाशन को बहुत ही उत्तम मानता हूं बहुत समर्थन करता हूं आपको धन्यवाद द झाले ताओ।